Hello friends, welcome to shivgarden. आज हम बात करने वाले हैं adenium plants पर, जिसको आप डेजर्ट रोज़ भी कहा जाता है। और adenium plants के फूल को देखकर ऐसा लगता है कि जैसे गुलाब का फूल हो। ये रेगिस्तान इलाके का पुष्ट एरिया है, जहाँ पर कभी-कभी बारिश हुई और पानी की नीड पूरी हो जाती है। अब ये adenium ऐसा नहीं है कि वो रेगिस्तान में ही हो, अब ये हर जगह हमको दिखने को मिलते हैं। और ये हर नर्सरी में सेल में भी सेल में भी होने लगे हैं और शहर में इसका रेट काफ़ी हाई होने लगा है। अगर इसको ग्राफ्टिंग पौधा छोटे से छोटा हम लेने जाएंगे तो शायद ढाई सौ या तीन से तीन सौ का मिलेगा। और दोस्तों, इसकी कीमत हज़ारों तक होती है। ये एक ऐसा पौधा होता है जिसकी ज़्यादा देखभाल नहीं करनी पड़ती। इसको पानी दे तो ठीक है और अगर ना दे तो भी ठीक है, फिर भी ये सरवाइव करता रहता है। और अगर इसको ज़्यादा पानी देंगे तो वो कुछ ही दिनों में मर जाएगा, यानी कि वो गल जाएगा। यहाँ से जो ये एरिया है वो एकदम से गल जाएगा। तो इसको ज़्यादा पानी ना दे तो अच्छा होगा दोस्तों। उसका जो कोट्स नीचे से गल जाता है ज़्यादा वॉशिंग होने से। डेजर्ट रोड रोज़ इसे इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसे कम पानी की ज़रूरत होती है। और adenium plant कटिंग से भी ग्रो किया जाता है और सीड से भी, लेकिन कटिंग से सिर्फ फाइव परसेंट चांस रहता है कि वो ग्रो करे या ना करे, लेकिन सीड से ये अच्छे से ग्रो करेगा। तो दोस्तों, ये जो ये मैंने लगाया है ये plant मेरा सीड से है और ये मैंने नर्सरी से ख़रीदा था और ये हमारा सीड से ग्रो किया हुआ है, देख सकते हैं आप। और ये बीज से जो मैंने लगाया है इसमें, इसके लिए हमने सैंडी सॉइल उसके लिए बेस्ट है, सिर्फ मिट्टी से ये नहीं बनता है। सैंडी सॉइल जो आती है उससे ये लगा जाता है और कभी भी हम लगा सकते हैं इसे, सर्दियों में, गर्मियों में, इसका कोई टाइम नहीं होता, जब चाहे इसे लगा सकते हैं। और ज़्यादातर हम ये गर्मियों में इसका ज़्यादातर ग्रो होता है, तो इसे गर्मियों में लगाने का अच्छा तरीका है। और कभी भी हम लगा सकते हैं, सर्दियों में, गर्मियों में, जब चाहे।
लेकिन सबसे अच्छा मौसम गर्मियों का होता है, जो यहाँ यह, यह मौसम है वो गर्मियों में जो ज़्यादातर धूप होती है वह ये ये वही लगता है। और हाँ, ये पौधा परमानेंट होता है, इसलिए जब चाहे लगा सकते, ये सीजनल नहीं होता कि सर्दियों में आए और गर्मियों में नहीं आते, ऐसा कोई ये होता नहीं है। ये जब चाहे लगा सकते हैं और ये सीजनल भी नहीं है, लेकिन ज़्यादातर गर्मियों में इसके फ्लावर आते हैं। इससे इसके फूल धूप में उसको फूल ज़्यादातर जो जहाँ पर धूप आती है ना वहाँ पर इसको रखना पड़ता है और गर्मी वाले एरिया में रखने में इसमें फ्लावरिंग ज़्यादा मात्रा में आती है। और ये adenium इंडिया मुंबई में बहुत ही फ्लावरिंग करता है, क्योंकि ये हमारा जो एरिया है वो सी साइड एरिया होता है, जहाँ समंदर होता है वो एरिया नम होता है और नमी के कारण ये ज़्यादातर फ्लावरिंग लाता है। जो मुंबई में भी सी एरिया है और यहाँ पोरबंदर में भी सी एरिया है, तो यहाँ पर भी ये बहुत ही फ्लावरिंग करता है। और आप देख सकते हैं अभी गर्मियों का ही मौसम है और ये देखिए हमारा adenium plant में अभी तो कुछ कुछ कलियाँ हैं और ये फ्लावर्स है और ये कितने दिनों तक रहते हैं, वो दो तीन दिन तक रहते हैं, ऐसा नहीं है। और हाँ गाइस, ऐसा भी नहीं है कि गर्मी है तो हम पानी देते रहे, फिर भी कम पानी दे, नहीं तो इसकी पुष्ट जो ये पुष्ट होती है वो गल जाती है, तो इसे ज़्यादा पानी ना दे। और रही ब्रांच ग्राफ्टिंग की, तो इसमें एक फ्लावर पर तीन चार कलर पाए जाते हैं। देखिए ये तीन चार कलर है, ये लाइट है, ये पिंक है और ये सारे हमें हमें ये ग्राफ्टिंग है। ये adenium जो है वो ग्राफ्टिंग किया हुआ है, हमने तो बाज़ार से ख़रीद कर लाए हैं, हमने बनाया नहीं है। और ये है सी, ये हम ग्राफ्टिंग करेंगे और दूसरे भी कहीं है हमारे, हम बाद में दिखाएंगे। तो ये ग्राफ्टिंग है तो इसमें तीन चार कलर आते हैं और हर एक ब्रांच ऊपर एक अलग सा फूल खिला होता है। इसकी हमें कई बार कटाई भी करनी पड़ती है। कटाई के दो फायदे होते हैं। कटाई के बाद दो शूर भी निकलती है, जैसे ये ये देखिए ये दो शूर निकलती है। एक ही ब्रांच में कितने सारे फूल होते हैं। ये कटाई जो हमने कटाई लगाई थी, हमने इसे दो तीन बार ये कटाई लगाई है, इसलिए ये इतने सारे फ्लावर्स आते हैं। और आप यो देख भी सकते हैं यहाँ पर जितनी ज़्यादा ब्रांचेस होगी इतनी ज़्यादा कलियाँ होगी। adenium प्लांट्स ज़मीन पर ना लगाए तो अच्छा होगा गाइस, क्योंकि ज़मीन में वो दूसरे हमारे जो पास के वो जासूद रोज़ जो भी है तो वो हमें उसमें तो पानी डालना ही पड़ता है, तो उसके पानी का असर इसमें भी होता है, तो ये तो बिना पानी ये रह, रह जाता है।
तो इस इस adenium को हम दो दो महीने तक पानी ना दे तो भी वो ग्रो ही करेगा। अगर ज़्यादा पानी दे तो वो गल जाता है और मर जाता है। तो गाइस आपको ये वीडियो मेरे, ये वीडियो मेरा पसंद आए तो प्लीज़ गाइस लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलना। Bye guys.